संसद में सुरक्षा में चूक के मुद्दे पर बड़ा बवाल मचा हुआ है। संसद में सुरक्षा में चूक का मुद्दा उठाने वाले बानवे विपक्षी सांसदों को अभी तक निलंबित किया जा चुका है। विपक्ष कह रहा है कि सरकार इस मामले में अपनी जवाबदेही से क्यों बच रही है और इस मामले में दोषी अपने एक सांसद को भी बचा रही है। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा। आज हम बात करने वाले हैं वो ना महज देश के लोकतंत्र की सबसे बड़ी इमारत की सुरक्षा पर सिमट जाती है, बल्कि इस इमारत की खास वजह यानी इसके लोकतांत्रिक मूल्यों की सुरक्षा तक पहुंचने वाली है। तो सोमवार को राज्यसभा और लोकसभा के कुल मिलाकर अठहत्तर सांसदों का निलंबन कर दिया गया और इससे पहले शुक्रवार को भी लोकसभा के चौदह सांसदों का निलंबन किया जा चुका है। इस तरह कुल बानवे सांसदों का निलंबन हो चुका है। सोमवार को लोकसभा के तैंतीस और राज्यसभा के पैंतालीस विपक्षी सांसदों को एक ही दिन में निलंबित किया गया है। दरअसल लोकसभा में विपक्षी सांसदों ने इस मुद्दे पर जमकर तख्तियां दिखाई और नारेबाजी भी की। इस पर कार्रवाई करते हुए सदन ने तैंतीस सांसदों को निलंबित किया। निलंबित सांसदों में कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी भी शामिल हैं। इसके अलावा राज्यसभा से निलंबित पैंतालीस विपक्षी सांसदों में कांग्रेस के जयराम रमेश को भी निलंबित किया गया है। आसन ने सभी सांसदों को शीतकालीन सत्र पूरा होने तक के लिए सदन की कार्रवाई से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। लोकसभा में केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने ही विपक्षी सदस्यों को निलंबित करने की मांग रखी थी, जिसके बाद आसन ने यह निलंबन किया। अब सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय लोकतंत्र में इस तरह का निलंबन बड़ा चौंकाने वाला लगता है। दरअसल इस निलंबन से विपक्ष की भूमिका और सरकार की जवाबदेही दोनों पर ही विचार करना जरूरी है, जो कि देश में लोकतांत्रिक मूल्यों की अगुवाई के लिए बेहद जरूरी है। क्योंकि सबसे बड़ा सवाल यह है कि देश की सुरक्षा से जुड़े मुद्दे पर सवाल करने पर आसन इस तरह एकतरफा कार्रवाई क्यों कर रहा है, जबकि नेशनल सिक्योरिटी को लेकर देश में सत्तारूढ़ मोदी सरकार बहुत गंभीरता बरतने के दावे करते रही है। और इस मुद्दे पर तो विपक्ष गृहमंत्री से जवाब ही मांग रहा है कि ऐसा हुआ तो क्यों हुआ और आगे इस तरह संसद में सेंधमारी रोकने के लिए क्या प्रावधान किए जाएंगे, लेकिन बदले में उन्हें निलंबन मिला। दरअसल इस मामले पर केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद पटेल ने ये बयान दिया है कि Amit shah को इसका जवाब देने की जरूरत नहीं है, यह कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसा पहले भी होता रहा है। लेकिन अगर इस घटना को केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री सामान्य मान रहे हैं तो फिर संसद की दर्शक दीर्घा से कूदने वाले युवाओं को uapa के तहत क्यों गिरफ्तार किया गया, जबकि इस कानून के तहत गिरफ्तारी आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिहाज से ही की जाती है। हालांकि यह कृत्य बिल्कुल निंदनीय और गलत है। चौंकाने वाली बात यह है कि निलंबन में आसन क्या इतना मगरूर हो गया कि डीएमके के सांसद एसआर पार्थिबान जो सदन में ही मौजूद नहीं थे, उनका भी निलंबन कर दिया गया। हालांकि उस गलती को बाद में सुधार लिया गया था।
अब प्रहलाद पटेल का यह कहना है कि यह मामला सदन का है और सदन के अध्यक्ष के कार्यक्षेत्र में आता है, जिसकी जांच गृह सचिव को सदन के अध्यक्ष ने सौंप दी है। लेकिन विपक्ष इस पूरी घटना में एक और नाम उछाल रहा है, जिस पर इस पूरे मामले की जिम्मेदारी तय होनी थी, मैसूर से भाजपा सांसद प्रताप सिम्हा का। प्रताप सिम्हा की सिफारिश से ही वे दो युवक संसद की दीर्घा तक पहुंचे और बाद में सदन कार्यस्थल तक छलांग लगा दी। प्रवेश पत्र पर खुद प्रताप सिम्हा के हस्ताक्षर हैं, तो फिर उन पर कार्रवाई क्यों नहीं? बस इसी सवाल का दंड उन्हें निलंबन से मिला। कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत का कहना है कि जहां पेन लेकर नहीं जाया जा सकता वहां लोग कैन लेके चले गए, लेकिन सरकार खामोश है, बल्कि विपक्षी सांसदों को बेदखल किया जा रहा है, उल्टी गंगा बह रही है। उधर कांग्रेस नेता जयराम रमेश कह रहे हैं कि उनकी एक मांग थी सिर्फ कि गृह मंत्री आकर उस बया, बस बयान दे दे। आखिर सुरक्षा के प्रावधानों पर जवाब देने की जगह प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री Amit shah खामोश क्यों हैं? कांग्रेस नेता Rahul gandhi ने भी इस मामले में बयान दिया है कि घटना जो हुई है वह गलत है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि यह युवा बेरोजगारों का गुस्सा है जो प्रधानमंत्री मोदी की पॉलिसीज के खिलाफ अब उबाल खाकर बाहर आ रहा है। संसद में सेंधमारी कर घुसना भी एक अपराध की श्रेणी में ही आता है। यह ना तो अभिव्यक्ति का तरीका है और ना ही विरोध जताने का। जांच रिपोर्ट नहीं आने तक हम कोई भी निर्णय नहीं ले सकते, कोई भी बात नहीं कह सकते। लेकिन सवाल बस यही है कि सरकार इस घटना को इतने हल्के में क्यों ले रही है, और हल्के में ले रही है तो फिर उन युवाओं को uapa में अरेस्ट क्यों किया गया? और अगर वे युवा वाकई आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त हैं तो सरकार इसकी जवाबदेही से क्यों छुप रही है? जबकि संसद में स्प्रे कैन लेकर जाने वालों को प्रवेश कराने वाले उनके, उनके सांसद पर कोई कार्रवाई नहीं है। बस इसी दोहरी नीति पर हमारा प्रश्न है। और खैर, संसद में जो घटना हुई वह देश की सुरक्षा के लिहाज से खतरा है, और इस घटना के बाद जवाबदेही स्वीकारने की जगह सांसदों का निलंबन देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए खतरा है, जहां विपक्ष की एक अहम भूमिका होती है। तो आज के लिए बस इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।